दोपहर तीन साढ़े तीन का वक्त था। गलियों में लो की वजह से सन्नाटा था। Ghar ki maalkin Sadiq Begum जो अंदर कमरे में थीं, घबरा कर तेजी से गेट की तरफ लपकें। बाहर से ज़निया की सहमी सहमी आवाजें आ रही थीं। खिलाफ मामूल उसने डोर बेल नहीं बजाई थी, बस जाहिलों की तरह दरवाज़ा पीट रही थी। ठहरो ज़निया, मैं आ रही हूँ। हवा क्या है? परेशानी में दरवाज़ा खोलते हुए सदीक बेगम की जबान से निकला। उन्होंने दरवाजे में लगे ताले के लीवर को जो नहीं खसकाया, दरवाज़ा एक धक्के के साथ खुल गया और ज़निया दौड़ने के अंदाज में अंदर आ गई। फूलती सांस में उसने बरामदे के नंगे फर्श पर खुद को गिरा दिया। सदीक बी बी का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उन्होंने बाहर झांके बगैर गेट बंद करके बुलेट चढ़ा दिया। उनकी जबान से निकला, अल्लाह खैर करे। ज़निया चारपाई का सहारा लिए फर्श पर बैठी हुई थी। Ghar ki maalkin हमेशा पुरसुकून रहने वाली सदीक बेगम की समझ में कुछ नहीं आया तो वो पानी लेने बावर्ची खाने में गईं। रेफ्रिजरेटर से बोतल निकाली, ग्लास में पानी भरा और ज़निया को पिलाने बाहर निकले, फिर सोचकर उल्टे कदम वापस हुए। उसका ताल्लुक मुल्तान के नज़दीक एक छोटे से गाँव से था। घरों में काम करने वाली मासी ज़निया को कराची में रहते हुए बारह साल और उम्मा सदीक के घर काम करते सात बरस से ज़्यादा हो गए हैं। इसका असल नाम नाम जीनत जान था, लेकिन लोग उसे ज़निया के नाम से जानते थे। वो खुद भी अपना नाम ज़निया ही बताती थी। सच्ची ईमानदार औरत सफाई करती तो बिखरी चीज़ों को समेट कर रख देती। Ghar की दार औरत सफाई करती तो बिखरी चीज़ों को समेट कर रख देती। Ghar ki maalkin से पूछे बगैर ही बिस्तर की चादरों को तहे करके रख देती। रुपए या कोई कीमती चीज़ कहीं भी नज़र आए हाथ तक नहीं लगाती। मोबाइल फ़ोन बिस्तर पर पड़ा हो या टेबल पर महफूज होता, उसकी निगरानी की कोई ज़रूरत नहीं होती थी। एक ही बेटा था जो सऊदी अरब के शहर रियाज के करीब एक छोटे शहर में मुलाजमत करता था। नेक फर्मा बरदार लड़का। रियाल की कशिश ने उसे घर से दूर कर दिया था। फिर उसने बीवी को अपने पास बुलवा लिया।